वेल, तो hey guys welcome to my channel my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी के लिए क्या कुछ हमें एडवर्टाइजमेंट देखने को मिला है WWE की तरफ से। ऑफिशियली Roman Reigns का एक स्पेशल सेगमेंट देखने को मिलेगा एंड ऑल्सो बहुत सारे लेजेंड सुपरस्टार्स को भी एडवर्टाइज कर दिया गया है। तो इन सारी थिंग्स के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। एंड ऑल्सो Royal Rumble के लिए भी कुछ मैचेस जो कि ऑफिशियली देखने को मिल चुके हैं। एंड क्या हमें Uncle Howdy versus Bray Wyatt देखने को मिलेगा WrestleMania 39 के अंदर, इसको भी लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट है। एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं जो कि Brock Lesnar के कंफर्म रिटर्न डेट के बारे में। तो इस बारे में भी बड़ी अपडेट देखने को मिली है, इस बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट होगी इस वीडियो में, तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल कि हमें next week Monday Night Raw के थर्टीथ एनिवर्सरी के अंदर कौन कौन से बड़े और लेजेंड सुपरस्टार्स को एडवर्टाइज कर दिया गया है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि नेक्स्ट वीक हमें मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी के अंदर देखने को मिलेंगी द बेला ट्विंस, यानी कि निक्की बेला और ब्री बेला दोनों सुपरस्टार हमें देखने को मिलेंगी। टेडी लॉन्ग देखने को मिलेंगे, जेरी लॉलर देखने को मिलेंगे, कर्ट एंगल देखने को मिलेंगे, रिक फ्लेयर देखने को मिलेंगे एंड ऑल्सो हमें देखने को मिलने वाले हैं अंडरटेकर, शॉन माइकल भी देखने को मिलेंगे, एक्स पाक देखने को मिलेंगे, रॉड डॉग देखने को मिलेंगे एंड रॉन सिमंस भी देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ सुपरस्टार्स जो कि लेजेंड सुपरस्टार्स हैं, इनको ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है, जो कि हमें next week Monday Night Raw के थर्टीथ एनिवर्सरी में देखने को मिलेंगे। वैसे अंडरटेकर तो हमें अपीयर होते हुए दिखाई देंगे, लेकिन जॉन सीना का शायद हमें कैमियो देखने को मिलेगा, वो कंफर्म नहीं है, लेकिन अंडरटेकर को यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है। तो ये कुछ यहाँ पर मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी के लेजेंड्स को लेकर अपडेट देखने को मिली है। तो इसके ऊपर आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Roman Reigns को लेकर, यानी कि ब्लड लाइन को लेकर क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा next week Monday Night Raw के अंदर। तो ब्लड लाइन को लेकर नेक्स्ट वीक हमें मंडे नाइट रॉ के अंदर देखने को मिलेगा एक स्पेशल सेगमेंट, जिसके अंदर हमें यहाँ पर यानी कि द ब्लड लाइन की तरफ से हमें यहाँ पर दी एक्नॉलेजमेंट वाला सेगमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी यहाँ पर WWE एडवर्टाइज करते हुए दिखाई दे रही है ब्लड लाइन को लेकर, यानी कि Roman Reigns हमें यहाँ पर हो सकता है कि कुछ स्पेशल करते हुए दिखाई देंगे एक्नॉलेजमेंट को लेकर। तो इसके ऊपर आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना कि हमें tribal chief head of the table Roman Reigns क्या कुछ करते हुए दिखाई देने वाले हैं मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी के अंदर। एंड ऑल्सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बेकी लिंच और बेली को लेकर। तो बेकी लिंच वर्सेस बेली का मैच भी हमें देखने को मिलेगा next week Monday Night Raw के अंदर, जहां पर हमें ये मैच एक स्टील केज मैच देखने को मिलेगा बेकी लिंच और बेली का, जो कि next week Monday Night Raw के थर्टीथ एनिवर्सरी के अंदर। तो ये काफी बड़ा मैच जो कि एडवर्टाइज होते हुए दिखाई दे चुका है बेकी लिंच और बेली का। And also the Usos versus Dominik Mysterio and also Damian Priest का भी मैच हमें देखने को मिलेगा, यानी कि जजमेंट डे के साथ में जो मैच हमें देखने को मिलने वाला था दी ऊसोस का रॉ टैग टीम टाइटल के लिए, वो हमें मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी में देखने को मिलेगा। इसको भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है। तो ये कुछ यहाँ पर the Usos versus Judgment Day के मैच को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है। एंड ऑल्सो एक और काफी बड़ा मैच जो कि कंफर्म होते हुए दिखाई दिया है और ये मैच हमें देखने को मिलेगा Austin Theory versus Bobby Lashley का। तो आज हमें जो एलिमिनेशन मैच देखने को मिला था उसमें बॉबी लैशली जीतते हुए दिखाई देते ओमास के हेल्प की वजह से। तो यहाँ पर बॉबी लैशली वर्सेस थियरी का मैच हमें देखने को मिलेगा next week Monday Night Raw के थर्टीथ एनिवर्सरी के अंदर। तो ये भी ऑफिशियली हमें कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुका है। तो इसके ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है रॉयल रंबल के एक काफी बड़े मैच को लेकर और ये मैच हमें देखने को मिलेगा Bianca Belair versus Alexa Bliss का। तो Bianca Belair versus Alexa Bliss का भी मैच ऑफिशियली कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुका है रॉयल रंबल 2023 के लिए। तो यहाँ पर आज हमें मंडे नाइट रॉ के अंदर इन दोनों सुपरस्टार्स के बीच में कन्फ्रंटेशन देखने को मिलता है, जहां पर चैलेंज भी होते हुए दिखाई देता है और बियांका चैलेंज यानी देते हुए दिखाई देती है और अलेक्सा चैलेंज एक्सेप्ट करते हुए दिखाई देती है। और रॉयल रंबल 2023 के अंदर बियांका वर्सेस अलेक्सा का मैच ऑफिशियली कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुका है। तो देखते हैं इसमें से हमें कौन सा सुपरस्टार जीतते हुए दिखाई देता है। तो ये मैच के ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एक सरप्राइज रिटर्न को लेकर, जो कि अब सरप्राइज नहीं रह चुका है रॉयल रंबल के लिए। और ये रिटर्न है CODY रोड्स का। तो CODY रोड्स को भी ऑफिशियली एडवर्टाइज कर दिया गया है कि हमें ये बंदा रॉयल रंबल 2023 के अंदर देखने को मिलेगा, यानी कि WWE इसको सरप्राइज भी रख सकती थी, बट WWE ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि जो CODY रोड्स है वो हमें रॉयल रंबल 2023 के अंदर देखने को मिलेंगे, यानी कि डायरेक्टली हमें CODY रोड्स का जो रिटर्न देखने को मिलेगा वो रॉयल रंबल में देखने को मिलेगा। तो ये कुछ यहाँ पर CODY रोड्स को CODY रोड्स के रिटर्न को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है। तो इसके ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एमवीपी के हर्ट बिजनेस को लेकर। तो एमवीपी यहाँ पर अपने हर्ट बिजनेस के अंदर ओमास को भी ज्वाइन करते हुए दिखाई दे चुके हैं। एंड ऑल्सो यहाँ पर हमें और भी सुपरस्टार जैसे कि Shelton Benjamin, Cedric Alexander and Bobby Lashley, ये सुपरस्टार तो हर्ट बिजनेस में देखने को मिलते ही मिलते थे, लेकिन हो सकता है कि इन फ्यूचर हमें अलायस भी ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं एमवीपी के हर्ट बिजनेस को। इसको लेकर भी टीज देखने को मिलता है जो कि आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर। तो हो सकता है कि हमें अलायस भी इन फ्यूचर हर्ट बिजनेस को ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो अगर ऐसा कुछ देखने को मिला तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा और एक काफ़ी बड़ा और खतरनाक फैक्शन बनते हुए दिखाई दे सकता है हर्ट बिजनेस। तो इसके ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि अंकल हाउडी और Bray Wyatt को लेकर। तो डेव मेल्टजर जो कि अपने रिसेंट के पॉडकास्ट के अंदर कहते हुए दिखाई देते हैं कि मे बी Bray Wyatt का जो रेसलमेनिया 39 का प्लान है वो प्लान हमें देखने को मिल सकता है Bray Wyatt versus Uncle Howdy का, यानी कि Bray Wyatt versus Uncle Howdy ये हमें देखने को मिलेगा रेसलमेनिया 39 के अंदर। ये मैच हमें रेसलमेनिया 39 में पॉसिबली होते हुए दिखाई दे सकता है अंकल हाउडी का Bray Wyatt के साथ में। तो ऐसा कुछ यहाँ पर डेव मेल्टजर कहते हुए दिखाई देते हैं। वैसे ये मैच में भी अच्छा हो सकता है, लेकिन WWE Bray Wyatt का किसी और के साथ में भी मैच रख सकती है, लेकिन अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो let's see WWE यहाँ पर स्टोरी लाइन कैसे रखते हुए दिखाई देती है। तो इसके ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है the beast incarnate Brock Lesnar के रिटर्न को लेकर। हमें Brock Lesnar का कंफर्म रिटर्न कब तक देखने को मिलेगा इसको लेकर जीरो की तरफ से एंड ऑल्सो और भी मल्टीपल सोर्सेज की तरफ से कंफर्म अपडेट ये देखने को मिल रही है कि जो Brock Lesnar है वो हमें देखने को मिलेंगे रॉयल रंबल के अंदर। एंड WWE भी ऑफिशियली पोस्टर के अंदर दिखा रही है कि Brock Lesnar हमें देखने को मिलेंगे रॉयल रंबल में ही। तो उससे पहले हमें मंडे नाइट रॉ के अंदर और किसी भी शो के अंदर नहीं नजर आएंगे। डायरेक्टली हमें जो Brock Lesnar है, Brock Lesnar हमें देखने को मिलेंगे रॉयल रंबल के अंदर, जहां से हमें हो सकता है कि बॉबी लैशली के साथ में फ्यूड स्टार्ट करते हुए दिखाई देंगे। तो ऐसा कुछ यहां पर Brock Lesnar को लेकर करेंटली अपडेट देखने को मिल रहा है। तो इसके ऊपर भी आपके थॉट्स कमेंट में जरूर बता देना Brock Lesnar के रिटर्न को लेकर। इन सारी अपडेट्स के ऊपर आपके थॉट्स क्या है। वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। एंड मिलते हैं वैसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।